कैसी लगी मेरी नई गाड़ी अच्छी है ना BMW है BMW यकीन नहीं आ रहा है ना देखो BMW असलाव लेकुम हेलो हेलो एंड हेलो वेलकम बैक दे चनल मैं तो सिख खान आज विश्वल और तीसरी बार फिर से मुझे स्री नगर आना पड़ा है कर जो ही मैं गर पमच गया वाटसाप चेक किया तो वहां से इंविटेशन मिली कि आपको फिर से ही बार स्री नगर आना है और यहाँ पहर पार्टी है इफ्तार पार्टी को रहा है रहे हैं मैं वह भी बता दूँगा बेसिकली यह जो कश्मər अपनी पारटी की तरप से एक तार पार्टी हो रही है और पार्टी पैटरान मिस्टर अल्दा बुखारी हसे लालозд बहीं हमें छे बजे बजे भहाँ करना है तो मैं तब तक यहां से देखे कि तूरिस का रच आज कितना है तूरिस कितना आ रहा है काफी ज्यादा दूरिस है बहुत ज्यादा डल्ले के किनारे आपको भी देख रहा हैं देखिए तक फिलाल अभी हम नीचे जाएंगे डल लेके नजारे वाव फिलाल अभी अपना सामान लेकर हम बढ़ गए आगे बैसिकली आज मेरी आप ड्रासिंग सेंज देख सकते हैं आज पोरा कैशुल जाना पड़ा क्योंकि एक वी आई पी इफ्तार पार्टी है वहाँ पे सारे पॉलिटिशन और सारी मीडिया फेटर्निटी पी वहाँ पर मौचुद होगी यहां मेरे पिछे आप देखिए है ना जबर्दस जगा और एक बात डल के किनारे में आप से एक बात बुचू एक बार सबस्क्राइब करो बस यह एक बार होता है एक बार सबस्क्राइब करो बस फिर देखते रहो ओके इस बार उमीद रखूंगा कि जो भी वीडियो देखेगा सबस्क्राइब करेगा कॉमेट भी करेगा और लाइक भी करेगा क्योंकि उससे एक इंस्प्रेशन मिलती ही है यह भी पता चलता है कि कहां पे मुझे इंप्रूमेंट करनी है क्या कुछ करना है वो आपके कॉमेंट से ही पता चलेगा कि निकल गए हम अभी 15 मिर्ट बचे हैं जोचा की तब तक बहुंच जाते हैं इस घुपकार से हम निकल रहे हैं यहां से ललिट ग्राइड बालस यह रोड सही है स्वीट अबागी आपको पता ही है कि हवारे कश्मीर में रोड की खसता हालत क्या है तूरिस से जब मैंने बोचा कि आपसे इंटर्व्यू ले लूँ अबाउट कश्मीर में बहुत खुश हो गई हाँ हाँ मुझे देना है मुझे देना है कि यह बहुत खुबसूरत जगा है और लास में कह रही है कि मैंने एरपोर्ट पे देखा था कि यह जन्नत है मुझे जब पॉजिटिव कॉमेंट आएंगे तब यहां पे टूरिस्स बहुत जदब बढ़ जाएगा और वो हम चाहते है कि यहां पे टूरिस्स बढ़े क्योंकि आम जन्ता के लिए यह एक बेनिफिट होता है आपको एक खुबसूरत मस्जीद में दिखाता हूँ आप लोगों है सुबहान अल्ला माशा अल्ला और यह रिवर के किनारे हाउस बोड देखिए कितनी खुबसूरत लोकेशन है वाव गाड़ी देखिए बीम डब्र्यू की पता नहीं कौन सी गाड़ी है मैं को देखना है पीछे से गाड़ी काफी लंबी है 520D बीम डब्र्यू है चिंड कार कैसी लगी मेरी नई गाड़ी अच्छी है ना बीम डबल्यू है बीम डबल्यू यह कीन नहीं आ रहा ना देखो बीम डबल्यू वैसे मैंने टाइटल में लेखा था कि आई गाट माई निव बीम डबल्यू बट यह सॉरी आप ज़ी मैं देपा तो एक उत पड़ पिछ अच्यो मस्जीद शरीफ और मोर बाउट स्री नगर्सकी अच्छा लग रहना है आपको अभी वास थोड़ी देर के बाद ही हम अंदर जाएंगे कि हम स्पाट पे पहुच गए यह पीछे हमें अभी अंदर जाना है वही पे इफ्तार पार्टी स्टार्ट हो जाएगी और करना के थोड़े थोड़े विज्वल हम दिखाएंगे क्योंकि बहुत वी आईपी इफ्तार पार्टी है में भी वहां पे कैमरा अलाओड नहीं होगा अगर होगा तो आइल शो यू सम विज्वाल्स ओके करेंगे इफ्तार पार्टी हो गई अलहम्दिल्ला से निकलते हैं आप गर क्योंकि टाइम भी साड़ी आठ बच गए वन्हों दस बचे गर पहुंच जाएंगे इंशाला गर पहुंचके आपसे मुलागत करेंगे क्योंकि अभी क्योंकि अभी में कब बोलना भी नहीं आता क्योंकि अभी डार्क पोड़ा आगे क्या होगा डार्क ही डार्क अब हम सीधे कॉंसेंट्रेट करेंगे ड्राइब पे गर पहुंचके आपसे मुलागत करेंगे और फिर गर पहुंचके ही विलोग को एंड करेंगे ओके नजारा देखिए बाई साब फुट ब्रिज का अजारी गाड़ी को टर्न करेंगे और विल बैक आहूं तो अलहमदलिल्ला पहुंचके कर बहुत थकावट हुई थकावट हुई और महसूस भी हो रही है क्योंकि तीन दिन से लगाता है और सीरिन नगर से वापस वापस से श्रीन नगर से वापस इट सबाउट 500 किलो मेट कर लिए फिलाल अभी लेते हैं अजाज़त क्योंकि 11 बच के और वाट सो रीजन आपको ये वुलाग पसंद आया होगा तो प्लीज शेयर सबस्क्राइब और कॉमेंट अलाहाफिज स्टे मलेस्ट